हेलो गाईज वेलकम टो इंग्लिस एडुकेशन इस्टुडेंट्स आज हम पढ़ेंगे क्लास नाइंथ बीहाई बुक से डा लिटिल गर्ड के सभी टाइप के कोश्चन आंसर और अल्मस्ट यहां पर हम ग्लॉसरी के बारे में बात करेंगे जितने भी वर्ड यहां पर यू आते हैं वह सभी हम पढ़ेंगे और आने वाली अपनी नेक्स्ट वीडियो में हम एंसी क्यू पूरे चैप्टर से वैरी शोट शोट लों सभी कोश्चन आंसर को पढ़ने वाले हैं डेटेल में हम सभी टॉपिक पढ़ते हैं अपने चैनल पर अगर आपको वीडियो अच् चैप्टर ठीक है अगर आपने चैप्टर को पढ़ा है तो अच्छा है नहीं भी पढ़ा है तो यहां पर हम 6-7 परग्राफ को पूरा डेटेल में पढ़ेंगे उनी से रिलेटेड कोश्चन आंसर भी हम करने वाले हैं तो आपकी वीडियो थोड़ा लेंडी होने वाली है तो वीडियो को इस टिप मत करिएगा तो देखे ग्लोसरी की अगर हम बात करें यहां पर आप देख पारें बहुत सारे वर्ड जितने भी टीपिकल वर्ड चैप्टर में हैं वो सभी हमने यहां पर लिखे हैं कि क्या फिगर फिगर का मीनिंग है आपकर शेप I think आपको हिं सब्सक्राइब कंवर्ड कार फेंट फ्लो स्टेयर केस इस सेट ओफ स्टेयर मतलब सीडियों को कहा जा रहा है ड्रॉइंग रूम कोमन रूम फोर दा विजिटर है कैसा कमरा जो विजिटर के लिए होता है पेपर न्यूद पेपर की यहां पर बात की गई है इसलोली सब्सक्राइब किसी चीज को अपने आप से दूर धर केलना उसे कहते हैं पुश स्पेक्टिकल यानि के आई ग्लासे टैरिफाइंग फ्राइटेंग हरी अप डू क्विकली स्टर का मतलब है यहां पर स्टामर और हिंदी में इसका मीनिंग है हकलाना प्रॉपरली इन राइ सब्सक्राइब करें आपना मूँ खोलता है बड़ा सा और इन्हाल करता है अंदर सांस लेता है अपनी टायर्डनेस कि वज़ा से जाइंट जाइंट कहा गया है जिगनेटिक मैंग स्ट्रैच एक्सपैंस हैंकरचीफ अस्वायर प्लॉट कैरेट इन बन्स पॉकेट फॉर वाइपिंग वन्स नोज स्नॉरिंग स्लीप नॉइजली ग्रेवली सीरियसली कॉल्ड ग्लोइंग ऑफ नॉज यानि कि जो काम होना हम कह सकते हैं सरजेस्ट प्रोड्यूस एन आइडिया सिल्ट एक ऐसा फाइबर जो फाइन भी है स्ट्रॉंग भी है स्ट्रॉंग भी है सॉफ्ट भी और चमकदार भी है लस्ट्रस मेंस होता है चमकने बाला लबॉरियसली विद हार्ड वर्क स्टिच त्यू यानि के सिलना वंडर मुव विदाउट एम बिना किसी एम के इधर उदर घूमना स्क्रैप रिस्यू रिसीड्यू ओफ सम्थिंग गैदर कलेक्ट स्टाफड तूफिल हुएंड क्राई नॉइस हम सोर सराबाई से हिंदी में कह सकते हैं सर्प्राइज गिफ्ट स्क्रैम क्राई स्ट्रेट अपार्ट ओफ सम्थिंग दाट इस नॉट काग और बैंग्ट ठीक है आगे बढ़ते हैं इंस्टेंट बैट वैरी मुवमेंट ड्रैग पुल तुएंट फ्रो बैक्वार्ड एंद फोर्वार्ड शार लौट एक्स्प्लेंट तू मेक सम्थिंग क्लियर विस्पर तू स्टीक इन लो वोईस फैच गो एंद ब्रेंग्ड यूज इस पैस शैडो डार्कनेस यह अकॉर्डिंग टू चैप्टर आपके वर्ड मीनिंग दिये गए हैं पैटर्न अरेंग्जमेंट ओव सेप्स फ्लोर सर्फेस रूलर स्केल बीट हिट विलॉंग रिलेट पाम दा इनर सर्फेस ओफ दा हैंड देखिए इन्हें समझना क्यों जरूरी ह चैप्टर को तभी हम डिटेल में समझ सकते हैं रैप, कवर, रोक, सेक, क्लंग, होल्ड, शॉब, वीपिंग, साइलेंटल, चुपके से रोना, सिस्कियां लेके रोना कहलाता है शॉब, फॉर्गेट, अनेबल तो रिमेंबर, वीकली, हारिटली, गैप, होल, फैंस, वाल, चिल्डरन्स गेम, जैसे हम टैग हम कहते हैं पक्रम पकड़ाई, हैंगिंग, फॉलिंग डाउन, शेकिंग, मुविंग विद शॉट्ट, क्विक, मुवमेंट, होज, पाइप, कुक, अपरसन, वू कुक्स, फूड, आफरेट, फ्राइटन, नाइट मेयर, फ्राइटन ड्र रीचिंग पॉइंट बिट्विन दा एंकल एंड द नी, सॉट्स के बारे में आप सभी जाते हैं, बक्चर, अपरसन, वू किल्स, एनिमल, हम कसाई भी कह सकते हैं हिंदी में फे, देर्टफुल, फियर्फुल, शिवर, ट्रमबल, क्रीप, क्रवल, स्नगल, वार्ब, कंफर एनरजी, हाड, डिफिकल्ट, स्टर, मिक्स, आई होब पूरे वर्ड मिनिंग आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे, अगर आप केन की हिंदी भी चाहते हैं, तो आने वाली नेक्स्ट वीडियो में, आप कमेंट करके बताएं, तो आपको हिंदी भी इनकी बता दी जा आपको हिंदी जाती हैं, तो इसे बहुत ही रिलीव और ये कि हर रोस उबहे काम पर जाने से पहले वह क्या करते थे, उसके कमरे में आते थे और उसे किस करते थे, तो विच सी रैस्पॉंड विद गुडबाई फादर और उसके बदले में वह क्या कहती थी, गुडबाई कहती थी, and oh, there was a glad sense of relief when he heard the noise of carriers going fainter and fainter down the long road, तो देखे, जैसे जैसे उनकी जो कार थी, वो आगे बढ़ती चली जाती थी, उसके आवाज धीमी पढ़ती चली जाती थी, तो उसे बहुत ही relief मिलता था, in the evening when he came, home she stood near the staircase and heard the loud voice in the hall, तो देखे, जैसे वो सामने, साम को आते तो जो लड़की थी, वो एक तेज आवाज सुनती थी, वो staircase के पास खड़ी हो जाती थी, और वो आज क्या होती थी, कौन बोलता था, bring my tea into the drawing room, कहा जाता था, कि मेरी child drawing room में लेकर आ जाओ, has not the paper come yet, mother, तो देके पूछता था कि क्या अभी तक paper नहीं आया है, mother, go and see if my paper out there, अपनी मा से बोलते थे वो, कि जाओ, mother से कहते थे, जाओ, महाँ पर देखो कि क्या मेरा paper महाँ पर है, and bring me my slippers, और मुझे मेरी चक्पले लाकर दो, तो देखे, हमने पहला paragraph जाना, इसी से related हम कुछ question पढ़ते हैं, साथ में आपको इनके meaning भी दिये गए, answers भी दिये गए हैं, ठीक है, पढ़ेंगे, कुछ MCQ है, very short question answer है, अगर आप इस तरह से detail में पढ़ते हैं, तो आप मुझे नहीं रगते हैं, चप्टर में किसी भी type का question पूछा जाए, तो उसे आप तो देखें, ये चीज़ें हमें क्या बताती हैं, केजियास father wanted to hear a dispel fear of him, ठीक है, केजियास father loved her very much, केजियास afraid of facing her father, केजियास discipline girl, तो देखें, यहाँ पर आपका option B सही है, इसलिए वो ऐसा करते थे, क्योंकि केजियास के पिताओं से बहुत जादा प्यार करते थे नेक्स्ट कुशन है, choose the option that listed the set of statements that are not true according to the given extract, हमें उस statement को बताना है, जैसे कि हमने भी extract पढ़ा, उसके according वो true नहीं है, केजिया felt very sad, when her father went away from her, नहीं ये बिल्कुल गलात है, उसे उल्टब relief मैसूस होता था, केजियास father's loud voice made her afraid of him, ठीक है, केजिया के पिता की जो loud voice थी, उसे डराती थी, ठीक है, हाँ, तो यहाँ पर हमारा first वाला option क्या है, not true according to extract, ठीक है, केजियास father had a car to travel, केजियास father used to order केजिया to bring newspaper for him out of his house, तो देखें, यहाँ पर हमारा fourth वाला है, यह भी बिल्कुल सही नहीं है, केजियास father used to order his mother to bring his news, हाँ, यह बिल्कुल सही है, तो देखें, यहाँ पर इसका answer है, one third केजियास, one fourth, यहाँ पर option नहीं है, हाँ, तो यहाँ पर आपका option हो जाएगा, D सही, तो देखें, जैसे ही केजिया के पिता थे ना, यह शब्द कहते थे अपनी mother से, कि वहाँ जाकर देखो कि मेरा paper वहाँ पर बाहर है, क्या, मेरे slippers लेकर आओ, इससे क्या, क्या पता चलता है, यह चीज क्या दरसाती है, He had enormous respect for his mother, क्या वो अपनी mother की बहुत जाएगा respect करते थे, He did not gave her mother a due respect, वो अपनी mother को respect नहीं देते थे, He had a dominating behavior, he loved his mother very much नहीं है, पर इस आपका option होगा, D सही, क्योंकि इससे पता चलता है, कि वो अपनी mother को respect नहीं करते थे, The extract used the phrase, sense of relief, which of the following expression is incorrect with respect of the word relief, तो देखें, यह जो हमारा word, sense of relief, यह जो phrase use हुई है, तो यहाँ पर जो word दिया गया है, relief का, उसमें हमें बताना है कि कौन सा expression incorrect है, यानिके सही नहीं है, ठीक है, तो यहाँ पर आपका option A सही है, B सही है, कौन सा सही है, 1, 2, 3, 4, यहाँ पर आपको चार option दिये गया है, यानिके बीच में आपको एक word दिया गया है, और देखो कितना घुमार फिरा कर question को पूछा गया है, ठीक है, इसमें हमें ये भी बताना है, correct नहीं बताना है, incorrect बताना है, कौन सा incorrect है, ठीक है, तो यहाँ पर आप guess करिये और बताईए जड़ा, तब तक हम देखते हैं, option one, freedom, believe, freedom, हाँ, बिल्कुल सही है, तो देखें, यहाँ पर उसे freedom feel करती थी, अब इसी paragraph से related, हम question answer पढ़ते हैं, very short questions है, how did father bid goodbye to Kezia before going work, तो हमने पढ़ा, casually हम पढ़ सकते हैं, बिना देखें भी हम इसका answer दे सकते हैं, every morning before going to work, he came into her room and gave her a casual kiss, यहाँ पर answer आपको दिखाई दे रहे हैं, आपकी screen पर, how did Kezia react, when her father kiss, तो बताइए, वो क्या कहती थी, वो कहती थी goodbye, तो देखें, यहाँ पर इसका answer देख लेते हैं, Kezia respond with goodbye father, यह वो जवाब देती थी, third question देखते हैं, when did Kezia gave a glad sense of relief, कब उसे chain की सांस मिलती थी, उसे आराम मिलता था, वो freedom feel काती थी, तो देखें, यहाँ पर दिया है, Kezia had a glad sense of relief, when she heard the noise of the carriage growing pentier and pentier down the road, जैसे यह आवाज जो हलकी पढ़ रही होती थी, धीमी पढ़ रही होती थी, तो उसे बहुत ज़्यादा relief मिलता था, next question देखते हैं, where would Kezia be standing, when father came home in the evening, कहां पर खड़ी रहा करती थी Kezia, जब father son को घर पर आया करते थे, ठीक है, तो देखें, when father came home in the evening, Kezia would stand near the staircase, वो सीडियों के पास हमेशा खड़ी रहती थी, what did Kezia's father ask her mother to get for him, तो देखें, Kezia के पिता अपनी mother से क्या लाने के लिए कहते थे, उनके लिए क्या लाने के लिए कहते थे, Kezia's father asked the mother to get his tea into the drawing room, कहते थे कि उनके drawing room में tea आ जानी चाहिए, and see if the paper was out, और वो कहते थे कि देखें, वहाँ पर क्या बाहार paper है, and to get him his slipper, और अपने slipper लाने के लिए वो उनके लिए बोलते थे, नेक्स्ट पैरग्राफ हम पढ़ते हैं और जानते हैं आगे कि स्टोरी को फिर पढ़ते हैं, MCQ and very short question answer to the little girl, he was a figure to be feared and avoided, तो देखें, वो जो छोटी लड़की थी, उनके लिए उसके जो पिता थे, वो एक डराने वाली figure थे, और avoided figure थे, every morning before going to work, he came into her room and gave her casual kiss, to which she responded goodbye and there was a glad sensible, कुल same ही दिया गया है, ठीक है, आगे question पढ़ते हैं, question साथ कुछ change होंगे, which statement is not true according to the information given in that stress, तदिके कौन सा statement सही नहीं है, the girl's father does not love Kezia at all, क्या, उसके पिताओं से प्रेम नहीं करते थे, not true, जो true नहीं है, सच नहीं है, यानि के false है, ठीक है, तो ये वाला sentence हमारा नहीं है, Kezia does not want to face her father, no, Kezia's father is very strict toward Kezia, Kezia earned for her father's love, तो देखें, यहाँ पर आपका which statement is not true according to the, कौन सा statement बिलकुल भी सही नहीं है, तो यहाँ पर आपका statement होगा, भी सही, फिर भी हमें एक बार नीचे जाके answer को check कर लेते हैं, not there is not any answer, यहाँ पर आपका miss हो गया है, तो देखें, यहाँ पर आपका जो option B है, वो ही सही है, एक ठीक है, एक answer आपका, कि the girl's father does not love, नहीं, उसके पिता उसे प्यार करते थे, कौन सा यहाँ पर false है, तो यहाँ पर आपका first option बिलकुल सही है, next question परते हैं, what does the sentence given blow, reflect about the Kezia's father, के बारे में क्या पता चलता है, क्या reflect करते हैं, तो देखें, यहाँ पर statement दिया गया, every morning before going to work, he came into her room, and gave her casualty, क्यों ऐसा वो क्या करते थे, उनके बारे में इससे क्या पता चलता है, इस sentence से, he reluctantly dispenses with his formality, to show that being a father, he love his daughter very much, कि क्या वो formality करते थे, he does not, so to only, so Kezia's mother, that he loves Kezia's mother, क्या वो Kezia की mother को ऐसा swap करने के लिए करते थे, at bottom, he loves Kezia very much, या अंदर से वो Kezia को बहुत ज़्यादा प्यार करते थे, he unwillingly does so as Kezia, और mother tell him to do so, या फिर वो ऐसा इसलिए करते थे, क्योंकि Kezia की mother ने उन्हें ऐसा करने के लिए कहा था, नहीं, तो देखें, यहाँ पर आपका option third बिलकुल सही है, सी बिलकुल सही है, next पढ़ते हैं, देखें, next question दिया गया है, based on the extract, what can Kezia not think at this moment, तो देखें, इस moment Kezia क्या नहीं सोच सकती थी, यह हमें बताना है, जो हमारा extract है, उसके base पर हमें इसका अंसर देना है, तो देखें, I wish my father did not go to his duty today, फिर, I wish my father loved me very much, I wish my father were not so strict, या फिर, I wish my father went to his duty earlier every day, तो यहां पर देखें, आपका option A सही है, ठीक है, क्या है आपका option A सही है, आगे बढ़ते हैं, for Kezia, the loud voice of her father must be, ठीक है, Kezia के लिए, जो उनकी loud voice होती है, वो क्या थी, मतलब क्या वो उसके बारे में सोचती थी, कैसा वो feel करती थी, pleasant, fearful, faint, snorous, तो देखें, यहां पर आपका option B सही है, वो उस loud voice से बहुत जादा डर जाया करती थी, next question देखते हैं, the noise of the carriage growing faintier and faintier down the long road, the literary device appeared in this sentence, कौन सी literary device का यहां पर यूज किया गया है, यह हमें बताना है, तो देखें, यहां पर यूज हुआ है, repetition, poetic device का, क्योंकि कहा जाते है, poetic device क्या है, जहां पर word को बार बार यूज किया जाए, तो देखें, यहां पर जो 20-year and faintier word use हुआ है, वो repeat हो रहा है, तो यहां पर हमारी repetition figure of speech है, यह हम literary device कह सकते हैं, very short question answer देखते हैं, इसी based है, who is he in the above extract, बिना answer देखें, हम यहां पर इसके answer करते हैं, who is he in the poem, आप guess कर सकते हैं, और फड़ाफट से answer कर सकते हैं, he is the father in above extract, according to the little girl, what type of figure was father, तो देखें, girl के according, किस तरह की figure थी, उसके पिता की, ठीक है, guess करिये, answer करिये, ठीक है, पढ़ लेते हैं, according to the little girl, father was a figure to be feared, ठीक है, answer चेक करते हैं, according to the little girl, father was a figure to be feared, ठीक है, next question देखते हैं, third question है, why did father come to Kezia's room, every morning before going to work, simple है, कहीं बार पढ़ चुके हैं, to the for the casual kiss, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, how did Kezia feel, when the noise of car is, carrying her father, grower, faintier, and faintier, तो देके, कैसा फील करती थी, केजिया जब उसके पिता की जो गाड़ी थी, वो दूर जाती थी, केजिया एड़ ग्लैड सेंस ओफ रिलीफ, केजिया है एड़ एड़ ग्लैड सेंस ओफ रिलीफ, when she heard the noise of the car is, carrying her father, growing faintier, faintier, तो देके काफी इजीली हमने इस समझ लिया है, नेक्स्ट कोशन्स पढ़ते हैं, what did केजिया hear when her father came home, तो केजिया क्या सुनती थी, जब उसके पिता वापस घर पर आते थे, केजिया हर्ड फादर्स लावड वोईस, उनकी उची आवाज को सुनती थी, इन्दा होल, होल के अंदर when he came home, जब वो घर पर वापस आते थे, नेक्स्ट पैरग्राफ, यानि कि थर्ड पैरग्राफ को पढ़ती है, I did do not know father, you did do not know, if you stutter like that, mother will have you take you, mother will have to take you to the doctor, तो देखिये, यहाँ पर जो केजिया है, वो हकलाते हुए अपने पिता के साह, सामने बोलती है कि मैं नहीं जानती, father जो यहाँ से copy कर रहे हैं, you do not, और वो कहते कि अगर तुम इस साह से हकलाओगी, तुम जो मदर है वो तुमें, उन्हें तुमें डॉक्टर के पास ले जाना पड़ेगा, she never stutter with other people, वो दूसरे लोगों के सामने ऐसा नहीं करती थी, had quite given it up, वो इस आदत को लगबग छोड़ चुकी थी, but only with father, father के साथ वो ऐसा करती थी, because then she was trying to say hard, to say the word properly, क्योंकि जो वो कोशिश करती थी, कि वो सब्दों को सही से कहे, dad, what is the matter, ठीक है, अब कहाँ जारे, what is the matter, what are you looking so wretched about, और वो कहती है, कि तुम्हें इतने गुस्वे में क्यों देख रही हो, mother, I wish you taught this child, not to appear on the brink of suicide, वो अपने mother से कहती है, कि तुम्हें इस बच्ची को सिखाना चाहिए, कि वो suicide ना करे, कि अपने आपको ऐसे ना दिखाए, कि वो मरने वाली है, हर, Kezia carry my tea cup back to the table carefully, आगे वो कहते थे कि केजिया, यह जो tea cup है, इसे वापस से table के उपर carefully लेकर जाओ, he was so big, जो फादर थे वो बहुत बड़े थे, his hand and his neck, especially his mouth when he yawn, तो देखें, जब, especially जब वो जमाई लेते थे, तब उनका face बहुत बड़ा लगता था, उनकी गर्दन बहुत बड़ी थे, उनके हाथ बहुत बड़े थे, thinking about him alone was like thinking about a giant, तो देखें, बिल्कुल जब अकेली होती थे, तो उसे ऐसा लगता था, वो उन्हें एक giant की तरह दिखते थे, उन्हें giant समझती थी वो, चोटी सी बच्ची थी, इतने बड़ी figure और few figure उसे दिखाई देती थी, उपर से वो loud voice में बोलते थे, गुसा कते थे, इससे वो और भी ज़्यादा डर जाया करती थी, अभी इसी से related हम कुछ questions पढ़ लेते हैं, what does the sentence given below, reveal about the caseya's mental status, तो देखे, caseya की mental status के बारे में यह sentence है, वो क्या दर साथी है, I do not know father, वो हकला के बोलती है, she is excited, क्या वो excited है, she is frightened and nervous, क्या वो डरी हुई है, घबराई हुई है, she is overconfident, वो overconfident है, she is lost in some deep thinking, या वो गहरे विचार में खोई हुई है, तो देखे, यह answer होगा इसका, she is frightened and nervous, वो घबराई हुई होती है, क्या वो डरी हुई होती है, केजिया फादर, इन्टियेट्स केजिया वर्ड्स, तो देखे, यहाँ पर जो केजिया के पिता होते हैं, वो केजिया के वर्ड्स को कॉपी करते हैं, उन्हें दोराते हैं, do not know, with an intention to, ठीक है, ऐसा करने में उनका क्या इरादा है, क्या वो उनकी उसकी मिमिक्री करने, मतलब उसकी कॉपी कर रहे हैं, उसे चिड़ा रहे हैं, वो केजिया के उपर हस रहे हैं, वो केजिया नौट इस्टर्ड लाइक दिस अट आल, तो देखे, यहाँ पर थर्ड ओप्सन आपका सही है, वो नहीं चाहते कि केजिया इस तरह से हकला कर बात करें, केजियास FATHER यह हो चुका है, What is the matter, Who is the speaker of this sentence, इस sentence के speaker खोने, केजियास FATHER हैं, केजिया की Mother है, यहाँ फिर केजिया की Grand Mother हैं, तो देखे, यहाँ पर केजिया के FATHER इस sentence को कहते हैं, तो देखें केजिया जो है अपने फादर को किस से compare करती है इस पिट लार्ज एनिमोल मॉंस्टर या ओल आफ दीज सभी से compare करती है तो देखें यहां पर आपका option B सही है वो उन्हें एक monster मानती है एक giant मानती है नेक्स्ट कोशन दिया गया है आपका which of these words is odd one odd one मतलब पिल्कुल different है out with reference to the meaning of brink as used in the extract ठीक है तो देखें यहां पर जो brink word यूज किया गया है उससे बिल्कुल odd है बिल्कुल different है जो इस extract में यूज किया गया है वो हमें बताना है यहां पर आपका option बी सही है यानि के number two पर parameter ठीक है यह हमारा odd यहां पर दिया गया odd one है next परते हैं very short question answer को why was Kezia have to go to doctor according to the father ठीक है तो father के according Kezia को doctor के पास क्यों जाना पड़ेगा ठीक है Kezia would have to go to doctor because he was stuttering तो क्यों कि वो हकलाती थी स्टामर करती थी इस लिए did Kezia stutter with other people क्या वो दूसरे लोगों के सामने भी हकलाती थी why did C stutter only with father वो केवल पीता जी के सामने ही क्यों हकलाती थी वो इसलिए हकलाती थी because then C was trying very hard to say the word properly क्योंकि वो चाती थी कि वो सही से सभी सब्दों को वो सही से बोले जैसा वो नहीं कर पाती थी next question दिखते है how was Kezia looking according to the father father के according Kezia कैसी दिख रही थी Kezia was looking at with the on the brink of suicide तो देखे Kezia ऐसे लग रही थी कि जैसे कि वो मरने वाली है suicide करने वाली है बलकुल वैसे ही दिखती है next question है how did Kezia view her father ठीक है देखते हैं इसका answer Kezia found him very big Kezia को वो बहुत बड़े लगते थे his hand and neck were big उनकी गर्दन उनके हाथ और especially उनका जो mouth था वो जमाई लेते थे तब वो बहुत बड़े दिखते थे thinking about him was like thinking about a giant जबी भी वो उनको देखती थी उनके बारे में सोचती थी वो giant की figure उनके उसके मन में हमेशा से आती थी next paragraph को जानते है laboriously with a double cotton the little girl stature three sides तो देखे वो क्या करती है बहुत ही मेहनत करती है और वो एक कपड़ा लेती है और उसके क्या करती है और उसमें क्या करती है और तीनों साइड से silk देती है क्योंकि grandma ने क्या कहा था कि उनके लिए pin cushion बना दिया जाए silk के cloth का but what to fill with it that was the question अब उसके सामने question था कि उसे किस चीज से भरा जाए अब वो उसमें तयार तो कर लिया था the grandmother was out of out in the garden grandmother बाहर garden में थी and she wandered into mother's bedroom to look for steps तो देखे अब वो कुछ कटी भीटी चीजे कत्रणों को धूणने के लिए अपनी mother के bedroom में जाती है on the bed table she discovered a great many sheets of fine paper gathered them up tore them into tiny pieces and stuffed her case then suit up the fourth side तो देखे अभी वो क्या करती है वहाँ पर जाती है bed table के पास जाती है और उसे वहाँ पर बहुत सारे जो papers है fine paper अच्छे paper होते हैं और वो हाँ पर दिखते हैं उन्हें सब को इखटा करती है उन्हें तुकडों में फार देती है और stuff means होता है भर देना और वो उस case में भर देती है और फिर उसको fort side को सिल देती है that night there was a hue and cry in the house उस रात पूरा सोर सरावा होता है घर में father's great speech for the port authority had been lost क्योंकि जो पिता ने एक speech लिखी थी तयार की थी port authority के लिए वो खो गई थी ठीक है तो मतलब paragraph को पढ़ने से क्या पता चलता है कि जब केजिया mother के room में गई थी उसने जो fine paper उठायते वो शायद वही speech होगी और उसने उससे टुकडों में फाड़ा और उसने उस pin question में भर दिया ठीक है तो चलिए जानते इस इस related questions को which of these description is most appropriate for the meaning of laboriously जो हमारा word है laboriously उसके लिए हमें सही word बताना है physical hard work, mental hard work, physical as well as mental hard work done with utmost care तो यहाँ पर हमें इसका answer बताना है इसका answer होगा यहाँ पर c physical as well as mental hard work उसने वो दोनों ही किये थे next पढ़ते है which one of the following statement is true about the Kezia's act of tearing her father's important paper तो देखे कौन सा statement सही है जो Kezia ने act किया था जो paper थे वो important paper थे वो पार दिये केजिया commit such mistake deliberately तो देखे क्या यह mistake केजिया ने जानबूज कर की थी c did not unknowingly तो देखे क्या वो उसने अंजाने में की थी c did not know the importance of those papers क्या वो उन people की importance को नहीं जानती थी बोथ b and c are correct तो आपके जो answer है b and c क्या वो correct है yes तो देखे यहाँ पर आपका option d सही होगा next question देखते है which option reflect the image nearest the hue and cry तो देखे कौन सी image जो है बिवकुल fit बैठती है जो हमारा word यानिके phrase use हुई है hue and cry उसके लिए figure को देखते हैं जानते हैं ये नहीं है ये है ये भी नहीं है और ये भी नहीं है तो यहाँ पर आपका option 2 यानिके B सही होगा the intensity of Kezia's father's anger would have been less if Kezia did not तो देखे यहाँ पर जो Kezia के पिता है उनके गुस्से का कारण बताना है ठीक है the father seat of fine paper fill her cushion with seats of fine paper you up the third fourth side of her cushion tear them into teeny pieces तो देखे क्या होगा यहाँ पर आपका option होगा D क्योंकि उसने क्या किया था उन्हें छोटे छोटे टुकडों में फार दिया था see wonder into mother's bedroom for to look for the scrap so match the following phrases with dear meaning तो देखे हैं आपर कुछ phrases दी गई है उनके meaning देखने है और उन्हें match करना है ठीक है देखते हैं look for कहाँ पर match होगा look for यानि कि third पर आपका match होगा expect something next है आपका look at जो आपका match होगा take care ठीक है fourth पर match होगा फिर है आपका look after यानि कि आपका examine something closely look ahead यानि कि think about future समझ आ गया होगा तो यहाँ पर आपका option A सही होने वाला है next यहाँ पर आदेखे आप concept भी दिये गए हैं आप detail में जान सकते हैं what was Kezia making Kezia क्या बना रही थी केजिया वाज making a pin cushion as the birthday gift for her father अपने फादर के birthday gift के लिए केजिया ने pin cushion बनाया वो बना रही थी pin cushion को why did Kezia wonder into mother's bedroom mother के bedroom में केजिया किस चीज की तलास में गई थी Kezia wondered into mother's bedroom to look for scrap to fill her pin cushion अपने pin cushion को भरने के लिए कुछ कत्रने काटिविटी चीज़े चाहिए थी कुछ papers चाहिए थी इसलिए वो वहाँ पर गई थी what did Kezia discover on the bed table in mother's bedroom क्या मिला केजिया को mother के bedroom में bed table पर क्या मिला Kezia discovered a great many sheets of fine paper बहुत सारे उसे fine paper मिलते हैं वहाँ पर on the bed table bed table पर mother के कमरे में next question क्या है next question है what did Kezia do with many sheets of fine paper which were on the bed table केजिया ने उन fine paper का क्या किया जो bed table पर थे तो देखें Kezia gathered the sheet of fine paper which were on the bed table सबसे पहले उन्होंने उसे उसने उसे इकटा किया seed and tore them into teeny pieces चोटे चोटे टुकडों में उसे फार दिया and stuffed her pin cushion and sewed it up और उसे उसमें भर दिया और जो fourth side थी उसको sildhya there was a why was there you and cry in the house at night उस रात वो जदा शोट सराबा घर में क्यों था ठीक है there was a you and cry in the house at night because father's great speech for the port authority had been lost क्योंकि वो खो गई थी जो speech उन्होंने तयार की थी port authority के लिए वो खो गई थी अब next paragraph जानते हैं but the child never forget next time she saw him see quickly put both hands behind her back and a red colored flew into her cheek तो देखे बच्ची जो है उसे डाटा गया मारा गया ठीक है बच्ची उसके हाथों पे मारा गया पिता के द्वारा ये paragraph इसमें नहीं दिया गया है तो बच्ची जो है उस चीज को कभी नहीं भूल पाती है अगले टाइम जब कभी भी वो अपने पिता को देखती थी उसने अपने दोनों हाथ पीछे बांदे हुए थे ठीक है तो क्या होता था जो रैड कलर था उसके चिक्स पर आ जाता है मतलब इतना डर जाती थी उसका फेस पूरा लाल हो जाता था तो देखे इससे पहले क्या पांच बच्चे थे looking through a gap in the fence fence हमने पढ़ा था मीनिंग में दीवार होता है तो देखे वो जो लड़की होती है little girl होती है के केजिया होती है वो दीवार के gap से hole से देखती है दैं प्लेइंग टैग टैग मिन्स होता है पकड़म पकड़ाई इंदा इवी वो सभी जो है मिलक अपने फादर के साथ यानि के पांच बच्चे और जो मैक डोनल्ड थे उनके पड़ोती वो टैख खेल रहे होते हैं सामने दो फादर वी द बेबी माओ माओ उनके बच्चे का नाम है on his shoulder वो उनके कंधों पर था two little girls hanging on to his court pocket rent round and round the flowerbeds जो क्यारियां बनी हुई थी फूलों कि उसके चारों तरफ उनकी कोट की pocket को पकड़ कर वो उस पे लटक रही थी भाग रही थी shaking with laughter वो जोर जोर से हस रहे थे once he saw the boy turn the hose on him तभी उसने रेखा कि लड़का जो एक pipe को उनकी तरफ कर देता है and he tried to catch them laughing और हसते हुए वो उनने पकड़ने की कोशिश करते हैं at all time downton तो कि मेरे जो पिता हैं वो मुझे डराते हैं ना मारते हैं दागते हैं तो वो उनने से ने पा समझती थी कि को देखते हैं इसी सा prepared by her for the father her father's birthday celebration beating with a ruler by her father तो देखिए आपर fourth जो आपका option है वो सही है उसके पिता ने जो उसे ruler से मारा था उसे वो कभी नहीं भूल पाती है वार ड़स दा expression red color flew into her chick reveal casey about casey तो देखिए उसका जो expression था कि उसका जो face था उसके जो chicks थे वो गाल जो उसके थे वो लाल हो जाते थे क्या परकट करता है casey के बारे में क्या दल साता है casey became angry casey got afraid casey became happy became excited तो देखिए यहां पर आपका option c सही है वो काफी डर जाया करती थी which option list in list the image nearest to the boy turn the nose of him तो देखिए यहां पर दिया गया है यहां पर nose नहीं यहां पर hose आना है इसलिए थोड़ा confusion था hose means होता है pipe देखिए यहां पर दिया गया है तो देखिए कौन सा option image में जो दिये गए है वो यह जो फ्रैस दी गई है the boy turned the hose on him इससे relate करता है तो देखिए यहां पर first वाला जो option है वही सही है ठीक है यानि कि यह वाला option आपका सही है इस देखिए केज्या find between her father and mcdonald in term of the attitude towards her office spring तो देखिए क्या difference देखिए केज्या अपने पिता और mcdonald में जो उनका attitude था अपने बच्चों के प्रतिक्या difference पाती है mcdonald dove his children very much but her father did not क्या ऐसा था mcdonald wasted his children's time but her father did not do so देखिए यह पर कहा जा रहे कि जो mcdonald थे वो अपने बच्चों का time ऐसे बरबाद कर रहे थे और उनके पिता ऐसा नहीं करते थे ठीक है या फिर mcdonald was very friendly toward his children whereas her father was very strict none of these तो देखिए यहां पर अगर बच्ची के view के अगर हम बात करें तो उनका उसका मानना था कि जो mcdonald है वो अपने बच्चों को बहुत जादा प्यार करते हैं और उसके पिता उसे इतना प्यार नहीं करते हैं विच ऑप्चन लिस्ट दाइमेज नियर एस्ट तूस सेकिंग विद लाफ्तर यानिके जोरो से हसना खिल खिला कर हसना उसको हमें रिलेट करना है तो यहां पर आपका उप्चन थर्ड सही है यहां पर आप देख सकते हैं अंसर भी दिये गए हैं नेक्स्ट हम पढ़ते हैं इसके बाद हम एक पैराग्राफ और पढ़ने वाले हैं हलकी आपकी वीडियो का फिल एंदी हो रही है बट चैप्टर आपका पूरा का पूरा यहां पर क्लियर होने वाला है कोई भी कोशन आप मिस नहीं कर पाएंगे तो चलिए बने रही है हमारे साथ आगे बढ़िए व को मारा था पीटा था उसके बाद वैंकेजिया साहर फादर अगें जब उसके पिता को वो दुबारा देखती है पीटने के बाद फ्रॉम हिंसी क्विकली पुट बोथ हैंड बीहाइंड तो जल्दी से वो अपने दोनों हाथों को पीछे बांध लेती है अपनी बैक के एं एंड वर केजिया नाइबर मैकडोनल्ड कोन थे केजिया के नाइबर थे वाट गेम वर दा मैकडोनल्ड प्लेंग विद इन दा प्लेंग इन दा इवनिंग वैरी सिंपल है टैग क्या खेल रहे थे वो टैग खेल रहे थे मैकडोनल्ड चिल्डन प्लेट टैग इन दा इव वह टैक का खेल रहे थे साम को अपने पिता के साथ next देखते हैं after seeing mcdonald's children playing with your father what decision did Kezia come to तो देखे क्या decision कर लेती है केजिया क्या सोचती है ठीक है केजिया saw the boy turns the horse on the father and try to catch them and he tried to catch them laughing at all time तो देखे क्या देखती है केजिया पाती है कि जो लड़का था उतने pipe उतने पिता की तरफ घुमा दिया और वो जो है पूरा time फिर भी हसते रहते हैं यहां पर यह आपका answer नहीं है यहां पर थोड़ी सी mistake हुई है देखती है after seeing the mcdonald children playing with their father केजिया come to decision that they are were different short of father तो देखे वो decision लेती है वो सोचती है कि कई तरह के जो पिता होते हैं वो अलग-अलग तरह के होते हैं next and last paragraph अपना जानते है what will I do if I have a nightmare तो देखें आपर थोड़ा सा स्टोरी में क्या सीन होता है एक दिन क्या होता है कि केजिया की मदर थोड़ा बिमार होती है तो उसकी जो ग्रैंड-मदर होती है वो उसकी मदर को लेकर जाती है होस्पिटल में उस टाइम पे केजिया होती है घर पे अकेली और उसको रात वो गही जाइंट वाला बक्चर वाला ड्रीम आता है वो डर जाती है ऐसी कंडिशन में जो उसकी पिता होती है वो उसे अपने पास लिटाती है उस दिन केजिया का जो थोड़ा व्यू था वो अपने फादर के लिए चेंज हो जाता है ठीक है तो यहाँ पर नाइट मेयर की बात की गई है तो अभी केजिया के लिए सोच रही है कि क्या होगा अगर मुझे फिर से वो नाइट मेयर यानि कि दरावना सपना आया तो देखे अभी क्या होता है वो कहती है कि क्या होगा वो पूछ रही है I think कुक से पूछ रही है कि क्या होगा अगर मुझे नाइट मेयर आया मुझको रात को वही डरावना सपना आया अब जब ग्रैंड मा होती है तो वो मुझे अपने पास ले जाती है अपने बिस्तर पर ले टा लेती है मैं रात को अंधेरे में अंधेरे में बिल्कुल नहीं रह सकती हो दीरे दीरे से बोल रही है यू जस्ट गो टो फ्लीप चाइल्ड येस वो कुक से बात कर रही है तो को कहता है कि तुम सो जाओ अभी तुम सो जाओ बच्चे सैड एलिस पूलिंग ओफ हर सोक्स उसके सोक्स को उतारते हुए कहता है कि तुम अभी सो जाओ वो कहते है कि तुम चिलाना मत और अपने पापा को तुम जगाना भी मत बट द सीम और नाइट मेर कम लेकिन वही पुराना सपना उसे आता है द बच्चर विद अनाइप और सपना क्या था कि एक कसाई जो होता है वो अपने बड़े चाकू के साथ रोप के साथ आता है अपने नाइप को लेके पास आ रहा है पास आ रहा है उसकी मुस्कुराहट है और वो महिल नहीं पाती है खड़ी नहीं हो पाती है रोती रहती है क्या बोलती है ग्रेंड्मा ग्रेंड्मा वो जब कापरी होती है वो जागती है तो वो क्या पाती है उसके पिता जो है उसके बैड के बिलकुल पास में खड़े है कि बैड के पास खड़े है उनके हाथ में एक कैंडल है What is the matter he said और वो पूछते हैं कि क्या हुआ, क्या बात है तो यह जो paragraph है वो आपने समझ लिया है उसी से related हम question पढ़ते है What will I do if you have a nightmare in this sentence के जिया तो देखें इस यह जो sentence बोला है उसमें What will I do if I have a nightmare तो इस sentence में clear question clear नहीं हो रहा है पढ़ते हैं Express herself to be in a dilemma तो क्या वो express कर रही है कि वो एक दुवीधा में है Ask a question from her cook क्या वो अपने cook से question पूछ रही है Express her curiosity Express her problem तो देखें आपर आपका option भी सही है वो अपने cook से question कर रही है Which option does not use the word nightmare correctly as used in the extract वो word हमें बताना है जो does not use the word तीक है उस option को बताना है तीक I still have nightmare about my serious accident No Our trip to Simla proved a nightmare as my mother fell seriously ill No Before going to bed Take the name of God You will not have any nightmare ऐसा नहीं कहा जादा है Don't watch so many horror movies You may have nightmare तो देखें तुम्हें बहुत सारी movies नहीं देखनी है जिससे कि तुम्हें नाइट मेर आए यानिके जो डरावने सपने हैं वो आए तो देखें यहाँ पर आपका option B सही है Our trip to Simla proved a nightmare as my mother fell seriously ill there ठीक है तो यहाँ पर हमें तो आपका option B बिल्कुल सही है यहाँ पर आपके दो ही question दिये गए है नेक्स्ट पढ़ते हैं very short question answer What was Kezia's frightened of when Alice tucked her into bed ठीक है तो Kezia को किस चीज का डर था जब Alice ने उसे उसकी बिस्तर पर लेटा रहा Kezia was frightened of having her usual nightmare when Alice tucked her in bed तो देखें जब Alice जो उसका उनका फुक था उसने उसे बिस्तर पर लिटाया तो Kezia को डर था कि उसे वापस से जो सपना आता है डरावना सपना आता है वो आ जाएगा next question है What did Granny do when Kezia had her nightmares तो देखें जो Grand Mother थी वो क्या किया करती थी जब Kezia को वही पुराना सपना आता था When Kezia had her nightmare Granny used to Kezia into her own bed तो Granny क्या किया करती थी Kezia को खुद के बिस्तर पर ले जाती थी क्योंकि उसे अंधेरे से डर लगता था What did Kezia see in her nightmare अपने nightmare में डरावने सपनी में Kezia क्या देखती थी क्या के चीजे देखती थी देखिए Alice Fourth हमने पढ़ा है Kezia saw the same old nightmare एक जैसा सपना आता था हमेशा Kezia को क्या आता था यहां पर देखिए spelling में हो रही है बक्चर लिखना है यहां पर The बक्चर with a knife and a rope सपना आता था कि एक कसाई आ रहा है जिसके हाथ में चाकू है रसी है Who came near and near वो पास पास आता चला जा रहा है Smiling that dreadful smile वो डरावनी से उसके मुस्कराहट होती है While C could not move Could not Could not move Could not stand Still crying out grand तो देखे तभी क्या होता है वो हिल नहीं पाती है खड़ी नहीं पाती है केवल वो चिलाती रहती है रोती रहती है अपनी ग्रेंड मा को बुलाती रहती है नेक्स्ट कोशन है हमारा Whom did Kezia see When C woke up seving तो देखे जब वो कापते हुए उठती है तो Kezia क्या देखती है When Kezia woke up seving C saw her father beside her bed with a candle in his hand तो देखे केजिया क्या पाती है जब वो उठती है और वो कापती रहती है वो देखती है कि उसके पिता जो है पढ़े जो काफी important है और यहां पर हमने स्टोरी को भी बहुत अच्छे से पढ़ लिया है वीडियो अच्छी लगी है तो एक लाइक जरूर करें चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें अपने फ्रेंड्स को शेयर करें ऐसी ही informative वीडियो के लिए और हम साथ में ही SST के सभी topic पढ़ रहे हैं सभी type के question answer हम पूरा detail में पढ़ रहे हैं तो मिलते हैं अपने next topic में तब तक के लिए बाबाई and take care